दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और pi network के साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जितने भी पाइनियर्स जुड़े हुए हैं, उन सभी के लिए 2023 बहुत स्पेशल होने वाला है और जिसके पास जितने ज़्यादा pi के कॉइन्स होंगे वो उतना ज़्यादा अमीर या लखपति होने वाला है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आप सभी को प्रॉपर बताने वाला हूँ और उसके साथ साथ दोस्तों बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आज आ चुके हैं pi network की लिस्टिंग को लेके, pi network के एज अ crypto करेंसीज को लेके और Pi as a data board proper आ चुका है। किन किन चीज़ों पे pi फ्यूचर में काम करने वाला है और करंटली किन किन चीज़ों को अनेबल कर चुका है और अभी के टाइम में pi ब्राउज़र के अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है, केवाईसी को लेके अपडेट है, एनएफटीज को लेके अपडेट है, मेटावर्स को लेके अपडेट है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ pi network का मेननेट लॉन्च को लेके अपडेट है और एक और स्पेशल चीज़ pi का प्राइस क्या होने वाला है, इस चीज़ को भी आज के इस वाली वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स हैं और सारे के सारे टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, तभी आप सारी चीज़ों को डिटेल में समझ पाओगे। और दोस्तों एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लेना। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड चलते हैं फर्स्ट अपडेट की तरफ। जैसा कि यहाँ पे फर्स्ट अपडेट आ चुका है जो कि केवाईसी को लेके है, वॉलेट्स को लेके है, नोट्स को लेके है, इकोलॉजिकल को लेके है और ब्राउज़र को लेके है। अभी के टाइम में लिखा गया है before the mainnet goes online Pi core team will complete all application constructions. कहने का मतलब ये है मेननेट आने से पहले ही आप सभी को हर एक टाइप की जो ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, आई I mean mean जो केवाईसी चीज़ें हैं सभी की कंप्लीट हो जाएगी। वॉलेट्स की बात करें, वॉलेट्स प्रॉपरली वर्क करेंगे। नोट्स की बात करें वो भी बहुत अच्छे से वर्क करेंगे और जो ब्लॉकचेन होगी उसके साथ वो आप सभी के जो कॉइन्स हैं, जो आप सभी की डिटेल्स हैं, उन सभी चीज़ों को सेफ एंड सिक्योर रखेगा। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। यहाँ पे pi network के बहुत सारे ऐसे पाइनियर्स हैं पूरे वर्ल्ड के जिनकी केवाईसी बहुत अच्छे से और कम टाइम में कंप्लीट हो चुकी है और इस चीज़ को लेके बताया जा रहा है कि जो pi की एज अ ब्लॉकचेन है वो और पावरफुल बनती जा रही है। दोस्तों किसी भी crypto करेंसी के अंदर उसकी ब्लॉकचेन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और उसके साथ उसका वॉलेट। अगर ये दो तीन चीज़ें बहुत ही परफेक्ट होती है तो वो as a crypto currency long time भी चलती है और सेफ एंड सिक्योर भी रहती है। नहीं तो मैक्सिमम केसेस में जिसकी ब्लॉकचेन कमज़ोर होती है 90% चांस होता है कि वहाँ पे स्कैम या फ्रॉड आप सभी को देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे ऐसा आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। और इस वाली फुटेज के अंदर आप ध्यान से देखो, अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर जो लोगों की एज अ केवाईसी वेरीफाई हो चुकी है और उसके साथ जिन लोगों के डॉक्यूमेंट्स में एज अ गड़बड़ी है, एज अ मिस्टेक है, तो वो आप सभी को पता होगा कि आपका अकाउंट एज अ स्टक हो चुका है और उसके साथ आपका अकाउंट केवाईसी प्रोसेस में है और वो अंडर प्रोसेस ही शो करता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा रीज़न जो है, आप सभी जो गलती कर रहे हो, आप अपने जो नेम है एकदम एक्यूरेट डालो, जो चीज़ें आपको डॉक्यूमेंट्स के अंदर है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के अंदर। यहाँ पे गाइस कोई खेल नहीं है कि आप फॉर्म को ऐसे ही भर दोगे, क्योंकि यहाँ पे दिक्कत ये हो रही है जब आप उसको करेक्ट कर रहे हो, एडजस्ट कर रहे हो या मॉडिफाई कर रहे हो, तो उस सिचुएशन में pi network को भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी हो रही है और इस चीज़ को लेके pi network ने भी यहाँ पे बता चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे प्रॉपर इस चीज़ के बारे में क्लियर किया है। तो आप जब फॉर्म भरे तो बहुत अच्छे से भरे, और जिन लोगों का मॉडिफाई के लिए उन्होंने डाला है कि हमारी ये मिस्टेक है तो उनको एज अ रेक्टिफाई भी किया जा रहा है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बट आप जो नए नए लोग भर रहे हो तो वो चीज़ों को ध्यान ज़रूर रखें। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जो कि इंडिया से आ चुका है। इंडिया के अंदर 350 टॉप यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ब्लॉकचेन एंड crypto को लेके वर्क किया जा रहा है और उसके साथ यहाँ पे 12 फरवरी को आज के दिन मतलब प्रॉपर ये क्लोज हो जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारी जो फ्यूचर में आने वाली चीज़ें हैं, प्राइस को लेके बात की जाए, रेवोल्यूशन को लेके बात की जाए, फैसिलिटीज़ को लेके बात की जाए, फ्यूचर को लेके बात किया जाए, इन सभी चीज़ों को लेके यहाँ पे जो 350 टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ के बच्चे इन सभी चीज़ों पे परफेक्टली वर्क कर रहे हैं और इंडिया का बहुत ही बेहतरीन कंट्रीब्यूशन अभी तक हमें देखने को मिलता है। एंड चले नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी को क्लैरिफाई किया जा रहा है कि Pi network address unauthorised tokens listing. अभी के टाइम में मार्केट के अंदर pi network के अनऑथराइज्ड टोकन्स हैं जो कि आप सभी को देखने को मिलते हैं, बट वो रियल टोकन्स नहीं है। और दूसरी चीज़, pi का जो एनक्लोज मैनेंट है और उसके अंदर हर सैटरडे को क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, उसके बारे में यहाँ बताया गया है और उसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कशन होता है। जैसे अभी मिड पॉइंट भी, मिड एक्सटेंशन भी आपको देखने को मिलेगा जो कि 14 फरवरी को है। और उसके साथ pi का जो फ्यूचर है, pi बेसिकली इतना टाइम क्यों ले रहा है और क्या-क्या चीज़ें बिल्ड कर रहा है, उस चीज़ के बारे में आपको पता लगता है। और Pi crypto currency is not for sale, last चीज़ बताई जा रही है, अभी के टाइम में pi की कोई भी ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं की गई, कहीं पर भी आपको देखने को मिल रहा हो तो फेक है, आप कहीं पर भी जाके एज अ एंटर मत करना। एंड यहाँ पे उसी चीज़ को लेके बताया जा रहा है, अगर आप एंटर करोगे बाइंग एंड सेलिंग के अंदर किसी भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाके, जैसे कि आप कॉइन मार्ट कैप पे भी देखते हो, एथलेंटिक एक्सचेंज पे भी देखते हो, ह्यूबिक ग्लोबल पे भी देखते हो, दो चार और एक्सचेंजेस है जहाँ पे pi के फेक कॉइन्स को लिस्टेड कराया गया है। तो उस सिचुएशन में यहाँ पे साफ साफ लिखा है आपके लॉस हो सकते हैं और आपका जो पर्सनल डेटा है वो भी लॉस्ट हो सकता है और आप एज अ जितने टाइम से pi के साथ माइनिंग कर रहे हो वो सारा फिनिश हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस ये गलती आप कभी मत करना।
गाइस चलते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ। आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से पॉइंट जीरो फाइव pi के हिसाब से रेस्टोरेंट्स के अंदर पेमेंट्स को स्टार्ट कर दिया गया है और उसके साथ साथ आप अलग अलग जगह पर भी देखते हो किस तरीके से एज अ pi का प्रमोशन हो रहा है। और अभी के टाइम में चाइना के अंदर की ये फुटेज है जहाँ पे आप देखते हो यहाँ पे प्रॉपर डिस्कशन किया जा रहा है इसके फ्यूचर को लेके और इसके प्राइजेस को लेके भी यहाँ पे डिस्कशन किया जा रहा है। और ये प्रॉपर यहाँ पे लिखा गया है pi का जो वैल्यू है थ्री लाख समथिंग और ये जो अमाउंट है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है जो आप सभी को पता है। और सेकंड यहाँ पे आप ध्यान से देखो प्रॉपर रेस्टोरेंट ओपन किया गया है और जो भी प्रोडक्ट्स है डायरेक्टली यहाँ पे pi के बिहाफ पे आप इजीली बाय कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि एक pi के हिसाब से क्या प्रोडक्ट मिलेगा वो यहाँ पे प्रॉपर लिस्टिंग की गई है। और ये बहुत तेज़ी से हर एक कंट्रीज़ के अंदर इसके बार्टर सिस्टम को, एक्सचेंजेस को स्टार्ट कर दिया गया है। गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो अभी कुछ घंटे पहले आ चुका है। और यहाँ पे बात की जा रही है pi डेटा बोर्ड के बारे में जो कि आप सभी को प्रोवाइड करता है रियल डेटा कि अभी के टाइम में pi की जो ब्लॉकचेन है या उसके जो यूजर्स हैं बेसिकली अभी हो क्या रहा है और कहाँ तक क्या चीज़ें हुई हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है Pi data bot provides pioneers with the destruction services in the crypto currency and blockchain industries. तो यहाँ पे बेसिकली आप सभी को एज अ ब्लॉकचेन इंडस्ट्रीज के अंदर crypto के सर्विसेज और पायनियर्स को सर्विसेज प्रोवाइड करने की बात की जा रही है। और जितने भी प्लेटफॉर्म्स होने वाले हैं उन सभी पे एज अ ब्लॉकचेन की स्टैटिक्स जो डेटा होता है वो सब आपको यहाँ पे ऑफिशियली एज अ वेबसाइट्स के अंदर या ट्विटर हैंडल्स के अंदर आप सभी को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, चाहे वो मोबाइल माइनिंग ब्लॉकचेन को लेके हो या चाहे कोई भी इन्फॉर्मेशन हो, चाहे वो ऑफिशियल हो अनऑफिशियल हो, सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाली है। और यहाँ पे कुछ चीज़ें लीक करी गई है, मतलब आप सभी के लिए बताई गई है, जो शेयर की गई है, जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। बेसिकली अभी के टाइम में एज अ pi वर्क कर रहा है एक्टिव नोट्स के ऊपर, जो कि आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी आप सभी के कॉइन्स हैं उनको सेफली एंड सिक्योरली सेफली रखा जाता है। अगर उसको तरीके से नहीं रखा जाए, नोट्स को मजबूत या पावरफुल नहीं बनाया जाएगा तो आपके जो कॉइन्स होंगे वो बिल्कुल सेफ नहीं होंगे। और ऐसी बहुत सारी crypto करेंसीज गलती कर चुकी हैं जिसके वजह से रातों रात उनकी कंपनी चाहे कितने भी अरबों ट्रिलियन की हो गायब हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो नोट्स और ब्लॉकचेन पे काम नहीं करते। एंड सेकंड चीज़ यहाँ पे वर्क हो रहा है टोटल माइग्रेटेड pi, कि अभी के टाइम में टोटल कितने लोगों ने एज अ माइग्रेटेड करा चुके हैं, प्रॉपर डिटेल्स हो चुकी है। और करंटली लॉक pi, तो अभी के टाइम में कितने लोगों ने लॉक किया है। यहाँ पे बात कर रहे हैं एडजस्टमेंट के बारे में। बहुत सारे लोगों को ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा जब आप माइनिंग करते हो कि तीन महीने के लिए करना है, छः महीने के लिए करना है, एक साल के लिए करना है या तीन साल के लिए करना है। उस बिहाफ पे आपको इंटरेस्ट भी देखने को मिलता है और परसेंटेज ऑफ इंक्रीमेंट भी देखने को मिलता है और रिवॉर्ड भी देखने को मिलता है, जो कि आप सभी के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है।
एंड जो नेक्स्ट चीज़ है अवेलेबल pi, अभी के टाइम में अवेलेबल pi कितने हैं और उसके साथ है amount of Pi transferred in 24 hours, कि 24 घंटे के अंदर अभी के टाइम में जो ट्रांजैक्शंस हो रही है उसकी प्रॉपर डिटेल्स कि कितनी ट्रांजैक्शंस हो रही है, कहाँ पे कौन सी कंट्री में ट्रांजैक्शन हो रही है, तो वो सारी डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलती है। और countries with the highest node, कि कौन सी कंट्री के अंदर हाईएस्ट नोड परफॉर्म हो रहे हैं, जो कि कोरिया और आउटसाइड कंट्रीज़ हैं, ठीक है। अभी इसमें इंडिया का नाम नहीं है, मैं आपको बता दूं टॉप 10 जो लिस्ट आई थी इससे पहले मैंने आप सभी को प्रॉपर ये जो बातें बता रहा हूँ इसको लेके प्रॉपर इन्होंने इंटरफेस शेयर किया था, जहाँ पे एक्यूरेट डिटेल थी कि कितने नंबर पे ऐसा कितनी ट्रांजैक्शंस डेली बेसिस पे हो रही है, उन सभी चीज़ों को इन्होंने ऑफिशियली शेयर किया था, जो कि कोई भी crypto करेंसीज मैक्सिमम शेयर नहीं करती। और जो लास्ट चीज़ बताई जा रही है Pi mining base rate and more, अभी के टाइम में 2023 के अंदर फरवरी के अंदर जो pi का माइनिंग रेट है वो कम हो चुका है, जैसा कि आप सभी को पता है। और ये इसीलिए कम किया गया है क्योंकि अब मैनेंट आने वाला है और जिसके पास जितने ज़्यादा pi के कॉइन्स होने वाले हैं वो उतना ज़्यादा अमीर होने वाला है, क्योंकि एक pi का जो वैल्यूएशन है आप सभी को बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलने वाला है और उस चीज़ को लेके अभी हम बात करने वाले हैं। तो अब हम बात करने जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कुछ घंटे पहले आज के दिन आया है और यहाँ पे साफ-साफ लिखा है Pi network open mainnet launch date prediction could happen sooner than expect. तो यहाँ पे अब हम बात करने जा रहे हैं कि ओपन मेनेट आप सभी को कब देखने को मिलेगा, जो कि आज का अपडेट है, और आज के दिन क्या बातें कही गई है वो सभी सुनना आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी के टाइम में जो pi network है प्रॉपर काम कर रहा है डिसेंट्रलाइज फाइनेंस पे, मतलब डिफाई पे, और इसकी जो कम्युनिटी है वो ओपन मेनेट को लॉन्च करेगी बेसिकली। और इस चीज़ को लेके बहुत सारे प्रोटोकॉल्स पे वर्क किया जा रहा है, जो कि आप सभी को अलग-अलग चीज़ देखने को मिलती है अभी के टाइम में, चाहे एप्लीकेशन की बात करें, चाहे एनएफटीज़ की बात करें, चाहे केवाईसी की बात करें। केवाईसी को अभी ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में लाया गया है कुछ महीने पहले, क्योंकि इससे पहले केवाईसी करना उतना नेसेसरी नहीं था, बट अभी के टाइम में मैनेट जो आने वाला है, जो फेज़ 3 है, उसके लिए केवाईसी करना बहुत नेसेसरी है और जिसकी केवाईसी कंप्लीट होगी वही एज अ मैनेट का पार्ट बन पाएगा, वही एक्चुअल वैल्यू उठा पाएगा जो pi की मिलेगी, और जिसकी केवाईसी नहीं होगी उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये चीज़ कंफर्म है, जो कि pi network ने भी क्लियर कर चुका है। और इसी वजह से pi network अपने आप को और डिले कर रहा है। डिले करने का मतलब यही है कि आप सभी की केवाईसी को कंप्लीट किया जाए। और जैसा कि आपको पता है अभी के टाइम में pi network के साथ डेली बेसिस पे बहुत ज़्यादा पाइनियर्स जुड़ते जा रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ी बात है और अच्छी खबर भी है। तो उस हिसाब से यहाँ पे जो फेक अकाउंट्स है, जो स्कैमर्स हैं, उनके भी अकाउंट्स बढ़ते जा रहे हैं। तो इस सिचुएशन में हो क्या रहा है, वो बता पता नहीं कर पा रहे बेसिकली कि एक्चुअल अकाउंट कौन से हैं, फेक अकाउंट्स कौन से हैं। बट अब ये जो चीज़ें हैं बहुत आगे तक निकल चुकी है। कहने का मतलब ये है केवाईसी को लेके अलग-अलग चीज़ों पे काम किया जा रहा है, अलग-अलग टाइप की चीज़ें हो रही है, जिसमें कि एआई सिस्टम को ये अनेबल करने की बात कर रहे हैं और उसके साथ-साथ यहाँ पे स्लॉट्स भी आपको देखने को मिलेंगे, जो कि सारी चीज़ें वाइट पेपर के अंदर शो की गई हैं। और उसके साथ-साथ आप सभी को और भी अलग-अलग डिफरेंट मेथड्स हैं जहाँ पे आपको सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है और वीडियो फॉर्मेट में आपको वेरीफाई करना है, ठीक है। ये सभी ऑप्शंस है। बट सबसे स्पेशल जो एआई है, आर्टिफिशियल है, जिसके अंदर ऑटोमेशन पे काम होगा, वो आपको 15-16 के आसपास देखने को मिलेगा और उसके बाद 10 से 15 लाख के आसपास डेली के डेली बेसिस पे पाइनियर्स के केवाईसीज कंप्लीट होंगी, ठीक है। और एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है, अपने आप डॉक्यूमेंट्स का जो नेम हो या डिटेल्स हो एक्यूरेट डालें। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एक्यूरेट डाल रहे हैं, उनका कुछ ही देर में हो जा रहा है, और ऐसा एक दो के साथ नहीं है, बहुतों के साथ है। और कुछ के अकाउंट ऐसे हैं जो सालों से अटके पड़े, वो हो नहीं रहे, क्योंकि गाइस गलतियाँ कुछ कुछ आपने भी की है जो आपको एक्सेप्ट भी करनी होगी, और आप सभी उस चीज़ को मॉडिफाई करें। और अगर आप वापस किसी दूसरे फ्रेंड का या अपना ही किसी फैमिली मेम्बर का उस चीज़ को लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एक्यूरेट डिटेल्स डालें, ठीक है। और इस चीज़ को लेके बताया गया है। एंड अब बात करें कि किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे बताया जा रहा है 14 मार्च एक डेट यहाँ पे आप सभी के सामने है, जो आज का अपडेट है उस, उस बिहाफ पे बता रहा हूँ मैं, और जून 28 बताया जा रहा है। तो इसके बीच में आप सभी को देखने को मिल सकता है एज अ ओपन मैनेट, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं कि अभी के टाइम में ये बार बार ये इतना टाइम ले क्यों रहा है, तो उस चीज़ को लेके मैंने ये चीज़ आपको क्लियर किया कि केवाईसी बहुत नेसेसरी है। और सबसे शुरू में जो मैंने स्टेटमेंट बोली थी कि जितने भी पाइनियर्स होने वाले हैं 2023 के अंदर वो बहुत लकी होंगे, जो भी pi के पार्ट बने होंगे, और उन सभी को एज अ जितने pi होंगे उतना उनको लखपति या करोड़पति या उतना वैल्यूएशन देखने को मिलेगा। तो इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि जो pi का वैल्यूएशन है उसके बारे में बताया जा रहा है, जो मिनिमम आपको देखने को मिलेगा वो 20 से 30 डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा, जो कि हर एक बड़ी वेबसाइट ने इस चीज़ का प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस करने के बाद कंफर्म किया गया है, ठीक है। 20 से 30 डॉलर जो कि मिनिमम है। और इसका जो एक्सटेंशन है मैक्सिमम कितना जा सकता है, तो इसका मैक्सिमम का कोई आइडिया नहीं है, 100 डॉलर भी आ सकता है, 300 डॉलर, 500, 1000 डॉलर भी आ सकता है। और जिसके पास जितना होगा उतना उसको वैल्यूएशन मिलेगा। और आप इस चीज़ की टेंशन ना लो कि इसका प्राइस बहुत कम होगा, क्योंकि जब अभी ये फेक आया था तो बिटकॉइन से भी ज़्यादा का प्राइस हो चुका था। बिटकॉइन का जो आप अभी का करंट प्राइस देखो उसका डबल से भी ऊपर करोगे तब जाके बीट कर पाएगा, वो भी pi network का प्राइस। वो एथलेटिक एक्सचेंज पे है, अभी भी जाके आप देख सकते हो, जो कि पचास हज़ार यूएस डॉलर्स उसका प्राइस है। और अलग-अलग एक्सचेंजेस पे जब ये आया था, कहीं पे 300 डॉलर, कहीं पे 500 डॉलर, और कॉइन मार्ट कैप पे भी आपको 100 डॉलर के आसपास ही देखने को मिलता है। तो आप सभी देखो कि अभी ऐसा लॉन्च नहीं हुआ, फिर भी इतना हैवी प्राइस है। तो हम इसका इतना हैवी प्राइस भी ना लेके चलें, कम भी लेके चले, as a ten to fifteen percent भी लेके चले, तब भी आपको थर्टी टू फोर्टी डॉलर्स के आसपास देखने को मिल सकता है pi का प्राइस, ठीक है। तो इस हिसाब से आपकी जो कैलकुलेशन होगी, मतलब कि जितने ज़्यादा कॉइन्स होंगे उतना आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आएगा किस तरीके से सारी चीज़ों को डिटेल में बताया जा रहा है और उसके साथ जो सारी इन्फॉर्मेशन थी I hope आप ग्रैब कर पाए होगे। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आया होगा और अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो please guys like share subscribe जरूर करके जाना एंड चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जब करते हो तो नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर लेना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।